हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, विश you happy Diwali. हम बात कर रहे हैं एक शेयर की जो 13 मार्च 2009 को बयालीस रुपए के लेवल पर था और 6000% का मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है। अभी 2400 के पास चल रहा है। अब समझने वाली बात है कि क्या ये मल्टी बैगर एक साल, दो साल, तीन साल में बना है? आंसर है नो। वक्त लगा है, कंपनी ने इंटरनल वर्क किया है जिससे क्लाइंट को सेटिस्फैक्शन मिले, उनके प्रोडक्ट को लोग जानें। और इनके प्रोडक्ट हमारे दादाजी भी यूज़ करते थे, हम भी कर रहे हैं, हमारे बच्चे भी कर रहे हैं और मोनोपोली भी ये होल्ड करते हैं। इनके हर एक प्रोडक्ट का फेमस टैगलाइन है जिससे लोग इनके प्रोडक्ट को जानते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ऐसा जोड़ जो टूटेगा ही नहीं, कमेंट में बताइएगा। अब आप कहेंगे ये मल्टी बैगर बन गया है तो अब इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं, अब इसमें क्या मिलेगा? यहीं पर आप गलत हैं, क्योंकि ये कुछ ऐसा कर रहा है कि वापस से मल्टीबैगर बन सकता है, लेकिन यही तो सीखना है। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट बात है जिससे वापस ये मल्टीबैगर बन सकता है आने वाले टाइम में, क्योंकि अब ये ऐसे बिजनेस में आ रहा है जहां बोला जाता है ब्याज का धंधा चोखा होता है, और साथ में कुछ और भी ऐसा कर रहा है जिसको अच्छे से सेटअप कर लिया तो बेस्ट रहेगा। इसलिए वन बाय वन ये नया क्या कर रहे हैं वो जानेंगे, और फिर लास्ट पॉइंट बिल्कुल मिस मत करना जो आपको एक नज़रिया देगा सिर्फ इस, इस स्टॉक को देखने का नहीं, हर एक स्टॉक को। जब हम ये सुनते हैं कि वो कैपेक्स कर रहा है, वो किसी नए बिजनेस में आ रहा है, तो किस तरीके से कंपनी को देखते हैं, क्या नज़रिया लेते हैं। तो मैं mukul agrawal आपका आपके यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन हिट करें। उम्मीद करता हूँ स्टॉक का नाम समझ गए होंगे। फेविकॉल बनाती है ये कंपनी, कमेंट में नाम तो बता ही दीजिएगा। अपने कारोबार की दिग्गज कंपनी है। मोनोपोली इसलिए बोल रहा हूँ कि 70% से ज़्यादा मार्केट शेयर ये होल्ड करती है, और अब साउथ इंडिया के मार्केट में लोन बिजनेस शुरू करने वाली है। अब यहाँ पे साउथ इंडिया सिर्फ बोला है, याद रखिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें मैच होंगी। और रनिंग फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत में कंपनी ने कई इलाके में डेकोरेटिव पेंट का बिजनेस भी शुरू किया है। मेन ब्रांड फेविकॉल है, कंपनी का नाम पिडिलाइट है, और साउथ इंडिया में ये अपने यूज़र को छोटे कर्ज देने वाली है, और ये कंपनी ने ऑफिशियल जानकारी दी है। ठीक है, उसने non banking finance company Paragro investment को 10 करोड़ में खरीद लिया है, और ये कर्ज मुक्त यानी डेट फ्री कंपनी है, और ये पिडिलाइट को ट्रांसफ़र की जा रही है। 31 मार्च 2024 तक शेयर परचेज एग्रीमेंट के जरिए कंपनी पिडिलाइट के प्रमोटर ग्रुप को ट्रांसफ़र हो जाएगी। और पिछले कुछ समय से पिडिलाइट क्या कर रही है, खुद को डाइवर्सिफाइड करने की कोशिश कर रही है। ध्यान से सुनिएगा। अब यही जो डाइवर्सिफिकेशन है जिसको हम न्यूज़ बाई सुनेंगे तब पूरे बातों को मिला पाएंगे। और जो मैंने कहा ना कि जब ये शुरू किए बयालीस रुपये से एक मल्टी बैगर रिटर्न दिए, उस समय क्या कर रहे थे, अब वापस से आज के ज़माने में ये क्या कर रहे हैं, यही पूरा एक टर्निंग पॉइंट होता है किसी कंपनी को समझने का। यहाँ पर कंपनी ने ऑफिशियल कहा है कि उनका पेंट बिजनेस इस समय सिर्फ आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और उड़ीसा में है। इस समय कंपनी पायलट स्टेज के रूप में पेंट कारोबार को चला रही है और वुड फिनिश से लेकर एडहेसिव और पेंट तक अपने कस्टमर के लिए पूरा बुके पेश करना चाहती है। वुड फिनिश के लिए पिडिलाइट ने 50-50 के रेशियो में इटली की इंडस्ट्रिया कीमिया अदुका स्पा से एक ज्वाइंट वेंचर किया है। कंपनी ने कहा शुरुआत में अपने जो ठेकेदार के नेटवर्क जो उनके पास है 100 करोड़ रुपए का लोन देकर लेंडिंग बिजनेस शुरू करेंगे और छोटे-छोटे लोन देने की काम करेंगे। अगले 2 साल में कंपनी डेट और इक्विटी के रूप में लेंडिंग कामकाज शुरू करना चाहती है। कंपनी ने कहा है कि उनकी कामकाजी सफलता उनके यूजर बेस पर टिकी हुई है। कंपनी के डीलर और ठेकेदार छोटी-छोटी रकम के लोन और पूंजी की उनको ज़रूरत पड़ती है और उनको हेल्प करके उनको ग्रो करेगी और कंपनी भी ग्रो करेगी, इसीलिए आ रही है। अब यहाँ पर समझना क्या है, इस वजह से कंपनी तो आ रही है, बट गौर करो कि ये पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम क्रिएट करने की कोशिश में है। जो मैंने कहा था लास्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये किसी भी बिजनेस के लिए गेम चेंजर होता है। जैसे टाटा मोटर ने क्या किया, जब वो ईवी में आए तो पूरा इकोसिस्टम क्रिएट किया। अब जैसे ये एडहेसिव बिजनेस में है, 70% मार्केट शेयर है। इनके iconic brand Fevicol, doctor Fixit, Fevikwik, M Seal, Roff, Chemi six, अनगिनत हर प्रोडक्ट में सुपरहिट। इनके पास 4800 डिस्ट्रीब्यूटर है, सर्विंग डीलर 2 लाख से ज़्यादा है, रिटेलर कॉन्ट्रैक्टर इनके पास भरे पड़े हैं। अब क्या होगा, सबसे पहले तो इनका नाम ही काफ़ी है, इसलिए प्रोडक्ट आराम से चाहे डेकोरेटिव पेंट हो, वुड फिनिश हो, बिकेगा, क्योंकि इन्होंने अपना प्रोडक्ट क्या हुआ है, ट्रस्ट पे बनाया है। अब क्योंकि इन्होंने अपना प्रोडक्ट ट्रस्ट पे बनाया है तो फेविकोल के बाद जब ये डॉक्टर फिक्सिट लाए तो दिक्कत नहीं हुई, फेविक्विक आया दिक्कत नहीं हुई, एमसील आया दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि प्रोडक्ट में इन्होंने कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया। तो वैसे ही जब ये डेकोरेटिव पेंट और वुड फिनिश को जैसे अभी साउथ इंडिया से शुरू करें, बट इन्होंने क्या बोला, टेस्ट रन टाइप है, छोटा सा ट्रायल टाइप है। अब धीरे धीरे वहाँ से क्या होगा, फीडबैक आएगा, फीडबैक आएगा, फिर ये धीरे धीरे बिजनेस को पैन इंडिया एक्सप्लोर करेंगे। और फिर क्या होगा, अगर पुराने ब्रांड की तरह इस ब्रांड में भी क्वालिटी होगी तो ये प्रोडक्ट अपने आप बिक जाएंगे। तो वो रेवेन्यू किस में जुड़ेगा, वो रेवेन्यू कंपनी में जुड़ेगा, यानी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ेगा। यानी कंपनी अगर एग्जांपल के लिए 100 रुपये कमा रही है अभी जिस भी धंधे से, तो और बिजनेस को एक्सपेंड करके वहाँ पर 200 रुपये कर सकती है। इस बात को और आप आराम से ये समझो कि जब कंपनी जीरो से हीरो का सफ़र तय कर रही थी, उस तब इनके पास प्रोडक्ट फेविकॉल हुआ करता था। फेविकॉल का भी जो रेवेन्यू था, चूँकि बेहतरीन रेवेन्यू था, लेकिन जैसे जैसे इनके पास नए नए ब्रांड जुड़ते गए और वो सुपर हिट होते गए, इनका रेवेन्यू बढ़ता चला गया। That's the big reason. क्या हुआ, एक रियल मल्टीबैगर बना।
उसी तरीके से अब जो ये धीरे धीरे इनके पास ब्रांड जुड़ेंगे, बट क्या होगा, टाइम लगेगा। टाइम क्यों? क्योंकि कंपनी खुद कह रही है हम साउथ इंडिया से शुरू कर रहे हैं, हम छोटा सा ट्रायल रन कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे हम उसको आगे बढ़ाएंगे। तो एक पूरा कैपेक्स प्लान कर रहे हैं कि हम किस तरीके से इसमें जाने वाले हैं, चाहे वो पेंट हो, चाहे वो वुड फिनिश में हो, वहाँ पर इनकी, अ, डी-, अ, एन बी एफ सी का हो, तो वो पूरा का पूरा जब इकोसिस्टम होगा कि जो इनके रिटेलर की आपने, अ, एक लंबी लिस्ट देखी, इनके ठेकेदार की लंबी लिस्ट देखी, इनके डिस्ट्रीब्यूटर की लिस्ट, लंबी लिस्ट देखी, तो वहाँ पर क्या होगा, ये जब डिस्ट्रीब्यूटर को सपोर्ट करेंगे, जो आज हर एक स्मॉल बिजनेसमैन चाहता है कि हमें लोन मिल जाए, तो जब पिडिलाइट खुद से आगे आके लोन देगी तो वो भी इनको एज अ हेल्प के तौर पर सपोर्ट की तरफ इनके प्रोडक्ट को बेचेंगे। और जब इनके प्रोडक्ट को बेचेंगे तो क्या होगा, दोनों एक दूसरे को जब म्यूचुअल हेल्प करेंगे तो दोनों इंसान ग्रो करेगा। तो ये है कंपनी की एक बेहतरीन सोच जो आने वाले वक्त में दिखेगी। And that's the big reason जहाँ पे मेरे को लगता है कि अगर जो इनकी सोच है, जो इनका सपना है, जो इनके, अ, अभी तक हिस्ट्री, अ, प्रोडक्ट क्वालिटी की है, जो आने वाले में भी रहेगी, तो एक बहुत बेहतरीन चीज़ बनने वाली है और तब एक बेहतरीन काम होगा। लेकिन वहीं पर एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ आती है, शेयर तो गिर रहे हैं, तो वहाँ पर हम दिखाते हैं वैल्यूएशन और तब फिर फाइनल बात बताते हैं। अब यहाँ पर स्टॉक गिर रहा है, उससे परेशान मत होइए, क्योंकि इसके वैल्यूएशन को देखेंगे तो होश उड़ जाएगा। इनका स्टॉक पी यानी 2.2 है और इंडस्ट्री पी 31.5 है और पीजी रेशियो 14 है, यानी अति महंगा है, अति महंगा। तो यानी, यानी ऊपर से जो गिरा है 2400 के पास चल रहा है, आप ऐसे समझो, मैं ये नहीं कह रहा कि 1500 आएगा, बट आप एक चीज़ समझो कि ये 1500 आ जाएगा तो भी मुझे नहीं लगता कि अंडर वैल्यू तक आ पाएगा। तो ये कहने का मकसद यहाँ पर आप ये समझो कि ये ग्रो कर रहे हैं, खुद को बना रहे हैं, वहाँ पर अगर शेयर गिर रहा है कल के डेट में, इन सब चीज़ों की जब आप स्टडी करते हो तो आप एक अच्छा मल्टीबैगर समझ पाते हो। तो ये कोई एडवाइस नहीं है कि आप बाय सेल कर लो, ये एक देखने का नज़रिया होता है कि मतलब मैं कंपनी को कैसे देखता हूँ, मैं कंपनी को कैसे स्टडी करता हूँ। क्योंकि इसमें एक चीज़ मैं बताता हूँ, अशोक लेलैंड के शेयर है, आज तक रिटर्न क्यों नहीं दे पाए, कभी आपने गौर किया है? मैं अभी गया था राउरकेला, एनआईटी में हमें बुलाया गया था, तो वहाँ पे मेरे भाई का करीब 25 सालों का ऑटोमोबाइल बिजनेस है, वहाँ पे ऐसे ही बात चल रही थी, तो बोला भाई अशोक लेलैंड बहुत अच्छी कंपनी है, और वहाँ पे कस्टमर थे क्योंकि उनका बहुत बड़ा बिजनेस है रा-, राउरकेला में। बोला भाई अशोक लेलैंड के ट्रक बहुत अच्छे हैं, बट मैं तुम्हें कस्टमर से मिलाता हूँ, और बाकायदा कस्टमर से बात हुई, वो सेटिस्फाइड नहीं है। उनका कहना है साल दो साल में ही हमें ट्रक में कई सारी चीज़ों को खुलवाने की ज़रूरत पड़ जाती है। And that's the big reason, जब कस्टमर ही सेटिस्फाइड नहीं है तो कहानी कैसे बनेगी। तो ये कई सारी चीज़ें होती है जब, जब क्लाइंट फीडबैक पे बिजनेस ग्रो करता है, और जब ग्रो करता है तो स्टॉक भी रिटर्न देता है। मैं पर्सनली ऐसे देखता हूँ, जो मैंने आपको सिखाने की कोशिश की। आपको कैसी लगी ये नई लर्निंग कमेंट में बताइएगा, और वीडियो को शेयर करके प्यार देना बिल्कुल मत भूलिएगा।